लखीमपूर खीरी से इस वक्त की बड़ी खबर अस्पताल की फर्ष पर तड़पतरा नवजवान और फोटो शूट कराते हुए छेतरी और विदायक स्वास्त विभाग में मची ला परवाही कैमरे के सामने से बच रहे हैं अधिकारी देश के मुख्या योगी अधितिनाथ लगातार अपने विदायकों को और मंत्रियों को जनता के दुख दर्द में शामिल होने के देश दे रहे हैं वही उनी के पार्टी के मानिनियों का आलम या है कि वजनता को उसके हाल पर छोड मात्र फोटो शेशन कराने पर ही जोर देत दिखाई दे रहे हैं ऐसा ही एक नजारा लखिमपूर खीरी में उस वक्त दिखाई दिया जब एक छेत्री मानिनिया हॉस्पिटल की विवस्ता देखने जब वहां पहुंचे तो उनके चाहने वाले उनके साथ फोटो खिचाने में इतना वैस्त हुए कि उनके करीब ही हॉ हॉस्पिटल परिसर में जमीन पर पड़ा एक नजवान दर्द से तडपता रहा और बेबस मा अपने बच्चे की मदद के लिए गोहार लगाती रही लेकिन उसकी पुकार ना तो मानिनिये के कानों तक पहुंची और ना ही डॉक्टरों ने उसकी फर्यास सुनी मानिनिये क के आने के बाद एक बार तो ऐसा लगा कि अब शायद फर्ष पर तडपते नौजवान को एंबुलन्स की विवस्ता हो जाएगी लेकिन मानिनिये के आने से अस्पिताल में पैदा हुई अफरात अफरी के बीच उस बेबस मा की और चीकते चिलाते अस्पिताल की फर्ष पर एंबुलन्स का इंतजार करती मा को जब एंबुलन्स मिली और वह उसे लेकर जिला स्पिताल के लिए रवाना हुई तो उसके बेटे ने उसके हाथों में ही दम तोड़ दिया अगर कहा जाये कहीं यह भी सही है व्यवस्ता स्वास्त विभाग की घोरला परवाही की बात व जो मौत हुई है कौन था आपका हमारा लड़का इसे अस्पताल ले गई थी क्या हुआ वहां पर टाक्टों ने राज किया है नहीं कहा बिफर कर दिया परजा बना दिया का इसको ले जाओ तो मैंने का सब्सक्रवा दो ऐसे ले जाएंगे इसने का आपनी निजी गाड़ी कीजिए एंबुलेंस नहीं मिली काफी समय तक आप चार गंडे तक आप वहीं बैठे रहे मेरा बैटा तड़कता रहा और वहां विदायक जी भी थे च्छतर के उन्होंने भी नहीं सुनी आपकी बात कोई नहीं सुना कहा मौत हुई है फिर इसे लड़के की अस्पताल नह